नमस्कार, Gaura Knitting Classes में आपका स्वागत है। और आज की वीडियो में हम बनाना सीखेंगे साइड पॉकेट। ये देखिए, इस तरह से जेब जो है हम बनाना सीखेंगे। जो जो जब हम मार्केट से लेते हैं स्वेटर, तो जो रेडीमेड हमारी स्वेटर होती है उसमें हम इस तरह की पॉकेट जो है हमें मिलती है। तो हम सीखेंगे कि किस तरह से ये पॉकेट जो है हम तैयार करेंगे। बहुत ही आसान तरीका है इस पॉकेट को बनाने का। देखिए, अभी हम इस स्वेटर पे पॉकेट बनाना सीखेंगे। देखिए, तो इस पे एक पॉकेट जो है मैंने पहले ही तैयार करके रखी हुई है, ये देखिए, ठीक है। और अब हम इसकी दूसरी साइड जो है, दूसरी जो पॉकेट है हमारी वो बनाएंगे। तो इसमें देखिए, ये देखिए, इस तरह से मैंने पूरी जो है स्वेटर को सिल लिया है और जहाँ पे हमें पॉकेट चाहिए बस वो हिस्सा मैंने खुला रखा है। देखिए ओपन, इस तरह से इस स्वेटर की जो लेंथ है पूरी आर्म होल से नीचे की साइड, तो ये हमने इसकी लेंथ रखी है यहाँ पर ट्वेंटी वन के करीब है इसकी लेंथ। हाँ, ट्वेंटी वन के करीब इसकी लेंथ है। और, और यहाँ पे देखिए, जो हम पॉकेट यहाँ पे बनाएंगे वो आर्म होल से नीचे के लिए देखिए हमने यहाँ पर ये आर्म होल हो गया हमारा, ये देखिए यहाँ पर, और इससे नीचे मैंने साढ़े आठ इंच, ठीक है, साढ़े आठ इंच तक ऊपर आर्म होल से नीचे के लिए और पॉकेट से ऊपर के लिए सिल दिया है। और पॉकेट का गैप जो मैंने ओपन रखा है ये यहाँ पे मैंने साढ़े पाँच यहाँ तक हमारी जो पॉकेट है खुली हुई है, ये देखिए साढ़े पाँच, और उसके बाद आप नीचे के लिए ले लेंगे। तो पॉकेट जो है आर्म होल से हमें नीचे के लिए स्टार्ट करनी है साढ़े आठ इंच के बाद, ठीक है। अब हमें क्या करना है इसमें, इसमें ज़्यादा कुछ भी नहीं करना है हमें, हमें सिर्फ उठाने हैं यहाँ से फंदे, और फंदे लेंगे हम इसकी सीधी साइड से। देखिए अब देखिए जो इसकी सीधी साइड है यहाँ से हम फंदे लेंगे अपने, जितनी भी यहाँ पर देखिए आप, ये जो जितना भी यहाँ पे गैप है इस सारे हमें यहाँ से फंदे उतारने होंगे और निडल पे लेने हैं इधर, ठीक है। तो आप चाहें तो एक निडल खाली रख के दूसरी निडल में फंदा ले सकते हैं या फिर सारी निडल में भी फंदे ले सकते हैं। जो जितना भी हमारे खुली साइड है पॉकेट का, इसमें जितने आपके फंदे आएंगे आपको वो सारे फंदे ले लेने होंगे यहाँ पे। तो इस तरह से मैं सारे फंदों को लेके देखिए इस तरह से मैं फंदे रख लूँगी इसमें सारे। देखिए फंदे तो मैंने इसमें ले लिए हैं और अब इसके बाद हम अपना धागा लगा लेंगे और एक सिलाई लगा लेते हैं। देखिए एक सिलाई तो मैंने लगा ली है और अब इसके बाद हमें क्या करना है, हमें जितनी गहरी अपनी पॉकेट चाहिए होगी उस हिसाब से हमें यहाँ पे सिलाई लगानी है। तो हम इसको आ, इसकी जो पॉकेट की जो हाँ जो गहराई होगी वो हम लेंगे यहाँ पे दस इंच के करीब, मतलब दस का आधा हो जाएगा पाँच इंच। तो हम दस इंच तक इसे सिंपल ऐसे ही बनाएँगे, ठीक है। तो दस इंच कंप्लीट होने के बाद हम देखेंगे पॉकेट। और जो ये है, अब मैंने पॉकेट की जो लंबाई हमने यहाँ पे रखी है टेन इंच, ये देखिए दस इंच यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है। अब इसके बाद जो ये फंदे इनको मैं बंद कर लूँगी, तो हम इन्हें बंद कर लेंगे इन फंदों को। देखिए फंदे मैंने बंद कर लिए हैं और ये है इसकी सीधी साइड, ये देखिए आपको दिख रहा होगा। अब हमें करना क्या है, यहाँ मैंने फंदे बंद कर लिए, देखिए ये खुली साइड है। अब हम अपनी स्वेटर को करेंगे उल्टी, इस तरह से कार्डिगन को उल्टी करेंगे और उल्टा इसको करने के बाद हमें ये देखिए इस तरह से लेना है। और जो ये अब ओपन साइड है हमारी, इस साइड का फ्रंट साइड है ये, तो जो यहाँ से हमें अब इसको सिलते हुए जाना है। ये हमारी रॉन्ग साइड है, उल्टी तरफ है स्वेटर की, देखिए। और अब हमें सिलना है इसको, यहाँ से सिल लेंगे यहाँ तक। और इसकी दोनों साइड जो खुली साइड है हमारी, दोनों साइड से, यहाँ से भी यहाँ से भी, इसे भी हम सिल लेंगे। और फिर आगे देखेंगे क्या करना है। देखिए जो हमारी पॉकेट है मैंने उसको आ, सिल लिया है तीनों साइड से, इस साइड से भी और इस साइड से भी, और जो हमारी फ्रंट साइड थी उस साइड से भी। अब इसे सिलने के बाद देखिए हमें क्या करना है, लास्ट हमारा एक काम ये बच जाता है, हमें सुई जो है यहाँ से आगे की तरफ ले जानी है यहाँ पे, और हमें यहाँ पर जो हमारा फ्रंट पार्ट होगा, ये देखिए ये हमारे आगे की तरफ का जो हिस्सा है उस पर हमें क्या करना है, ऊपर से हमें एक सिलाई और लगानी होगी। हाथ से ऐसे ही करेंगे हम या मशीन से भी कर सकते हैं। तो ये हम इसलिए करेंगे ताकि जो हमारी पॉकेट होगी उस पर अच्छे से फिनिशिंग आ जाएगी, ठीक है, और वो उठी उठी सी नहीं लगेगी। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, देखिए इसी धागे को मैं आगे की तरफ ले आई हूँ और आपको बिल्कुल सिंपल इसी तरह से बस इस तरह से आपको इस पर सिलाई लगा देनी है।
ये देखिए इस तरह से। बाकी इसमें कुछ भी नहीं करना है, बहुत ही आसान है ये पॉकेट बनाना, ख़ास तौर पे उन लोगों के लिए जिनको अभी पॉकेट बनाना जिन्होंने नहीं सीखा है या फिर जो अभी सीख रहे हैं। तो ये देखिए इससे क्या होगा कि आसान तरीके से ये पॉकेट बनाना भी सीख सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से अब हमने ये पूरा सील दिया है। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से आपको अच्छे से दिखाई दे रहा होगा, एकदम फिनिशिंग के साथ जो है हमारी पॉकेट रेडी हो गई है। अब इस धागे को अंदर की तरफ ले जाके नोट लगा लेंगे हम यहाँ पर। तो ये देखिए इस तरह से हमारी पॉकेट की फिनिशिंग आ चुकी है, ये देखिए। और ये देखिए इस तरह से, ठीक है। तो ये दो स्वेटर मैंने तैयार की है और दोनों पे मैंने ऐसे ही पॉकेट रेडी की है। यहाँ आप देखिए इस पे भी इसी तरह से मैंने पॉकेट डाली है, देखिए। तो मैंने सोचा कि आपके साथ ये शेयर ज़रूर करूँ। तो आपको अगर ये पसंद आई हो वीडियो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।